हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is Ashish Giri. आज के इस वीडियो के अंदर मैं उन स्टूडेंट्स को गुड न्यूज़ देने वाला हूं जो कि फ्यूचर में Assistant Professor या प्रोफेसर बनना चाहते हैं। डेफिनेटली आपने UGC का Assistant Professor के रिगार्डेड जो नया नियम है, जो नया notification है उसको पढ़ा होगा, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि इस notification को अभी तक ठीक से नहीं समझ पाए हैं। इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करने वाला हूं कि UGC के अकॉर्डिंग जो नया नियम जारी किया गया है उसमें Assistant Professor बनने की जो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जो न्यूनतम योग्यता है वो क्या है, आखिर किस चीज़ में चेंज किया गया है। सो स्टूडेंट्स, पहले क्या था कि अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी में Assistant Professor के लिए आवेदन करते थे तो वहाँ पर Ph.D कंपलसरी था, लेकिन यदि आप किसी डिग्री कॉलेज में Assistant Professor बनने के लिए आवेदन करते थे तो वहाँ पर Ph.D कंपलसरी नहीं था। तो सिर्फ यहाँ पर इतना सा ही चेंज किया गया है as per UGC gazette notification, Ph.D qualification for appointment as an Assistant Professor would be optional 1 July 2023, यानी कि अब जो है Ph.D ऑप्शनल हो चुका है। अब यहाँ पर अगर आप किसी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, यानी कि अगर आप किसी यूनिवर्सिटी के अंदर भी अगर आप Assistant Professor बनने के लिए आवेदन करते हैं तो वहाँ पर भी Ph.D कंपलसरी नहीं है, राइट। तो ये एक नया नियम दिया गया है। पहले क्या था स्टूडेंट कि अगर आप किसी डिग्री कॉलेज में Assistant Professor बनने के लिए आवेदन करते थे तो वहाँ पर आप योग्य थे, लेकिन किसी यूनिवर्सिटी के अंदर अगर आप Assistant Professor बनना चाहते हैं तो वहाँ पर Ph.D कंपलसरी था, जो कि अब ऑप्शनल कर दिया गया है। नई गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग अगर आप पढ़ेंगे जो नया notification दिया गया है वेबसाइट पर या UGC के चेयरमैन ने जो ट्वीट किया है उसके अकॉर्डिंग 3.10 में आप देखेंगे तो NET SET SLET shall be minimum criteria for the direct recruitment to the post of Assistant Professor for all higher education institution. यानी कि अब आप इंडिया में किसी भी हायर इंस्टीट्यूशन, चाहे वो यूनिवर्सिटी हो या डिग्री कॉलेज हो, किसी में भी आप Assistant Professor बनने के लिए आवेदन कर सकते हैं। Ph.D यहाँ पर कंपलसरी नहीं है। अब यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि क्या Ph.D करना आप सही है, तो ध्यान रखना स्टूडेंट्स की एपीआई स्कोर के बेस पर भी Assistant Professor की भर्ती होती है। जैसे फॉर एग्जांपल जो बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी है या जेएनयू है, ये एपीआई स्कोर के बेस पर ही सिलेक्शन करती हैं। और एपीआई स्कोर में अगर आप ध्यान से देखेंगे, जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर जिसके बारे में मैं डिटेल में वीडियो बनाने वाला हूँ, Ph.D अगर कोई स्टूडेंट्स Ph.D होल्डर है तो उसको 13 मार्क्स दिए जाते हैं। अगर नेट की क्वालिफाई है तो 5 नंबर दिए जाते हैं, अगर वो नेट के साथ जेआरएफ क्वालिफाई है तो 7 नंबर दिए जाते हैं, लेकिन जो Ph.D होल्डर है उसको 30 नंबर दिए जाते हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखना कि सिर्फ Ph.D के 30 नंबर हैं, 13 मार्क्स है, जो कि बहुत ज़्यादा है। और दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि स्टूडेंट आने वाले समय में हो सकता है कि UGC फिर दोबारा से Ph.D को मैंडेटरी कर दे। तो जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि Ph.D में एनरोल करना चाहते हैं, Ph.D करने के लिए इंटरेस्टेड हैं, उन्हें Ph.D कंप्लीट करना चाहिए, क्योंकि आप लोगों को पता होना चाहिए कि एपीआई स्कोर के बेस पर भी Assistant Professor की भर्ती होती है, जिसमें Ph.D डिग्री होल्डर जो स्टूडेंट है वो 13 मार्क्स कैरी करता है। तो इसलिए यहाँ पर Ph.D होल्डर जो स्टूडेंट्स होगा उसको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा, राइट।
तो अभी के लिए फाइनली स्टूडेंट्स इतना कहना चाहूँगा कि UGC ने जो नया गाइडलाइंस दिया है, जो नया notification या नया नियम, जो नया संशोधन किया है, उसमें सिर्फ इतना संशोधन हुआ है कि अब यूनिवर्सिटी के अंदर भी आप Assistant Professor बनने के लिए एलिजिबल है विदाउट Ph.D। यानी कि यदि आपकी Ph.D कंप्लीट नहीं है, आप Ph.D होल्डर नहीं है, तो भी आप Assistant Professor के लिए आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे हम एपीआई स्कोर के बारे में। स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।